Multiply one whole three by four times seven whole one by five. Simplify your answer and write it as a mixed fraction. यहाँ हमें दो, यहाँ हमें दो mixed fractions दे दिए गए हैं और हमें कहा गया है कि इनको multiply करने के लिए। तो मेरे से तो ये पॉसिबल नहीं हो पाता कि मैं इन्हें mixed फॉर्म में ही multiply करूँ, तो पहले मैं इन्हें हमेशा इम्प्रॉपर fractions में कन्वर्ट कर लेता हूँ। तो इम्प्रॉपर fractions में इसको कन्वर्ट करने का क्या तरीका है, जैसे कि मेरे पास यहाँ पे दिया हुआ है कि वन होल, ये वन पूरा और ये है थ्री बाई फोर, तो ये हो जाएगा one times four, one times four, तो इसको मैं ऐसे लिख देता हूँ वन टाइम्स फोर, और जो भी ये वैल्यू आएगा उसमें हम थ्री को ऐड कर देंगे, प्लस थ्री, प्लस थ्री, इसको पहले सॉल्व करके उसमें थ्री ऐड कर देंगे और डिवाइडेड बाई ये फोर तो हमारा नीचे डिनोमिनेटर में रहेगा ही, तो इसकी वैल्यू आ जाएगी वन टाइम्स फोर होता है फोर, फोर प्लस थ्री होता है सेवन, तो यहाँ इसकी वैल्यू आ जाएगी सेवन बाई फोर। और ये एक्चुअली होना भी चाहिए क्योंकि वन होल का क्या मतलब हुआ, जैसे कि यहाँ पे अगर मैं इसको सेम फोर के डिनोमिनेटर में कन्वर्ट करना चाहूँ तो मैं क्या लिख सकता हूँ, इस वन को, इस वन को मैं यहाँ लिख सकता हूँ फोर बाई फोर, क्योंकि ये तो वन के ही बराबर है। आप ऊपर और नीचे फोर से डिवाइड कर दीजिए तो वन आ जाएगा। या फिर अगर इसको आप समझना चाहें तो लिख सकते हैं कि चार पार्ट में से मैं चारों पार्ट उठा रहा हूँ तो वो तो वन के ही बराबर है, पूरे चीज़ के बराबर। और इसमें हमें ये थ्री बाई फोर और ऐड कर देना है, ये थ्री बाई फोर और ऐड करना है, तो मेरे पास टोटल फिर से सेवन बाई फोर आ जाएगा। वैसे ही अगर हम seven whole one by five को कन्वर्ट करना चाहें तो seven whole one by five कितना होगा हमारा, तब हम सेवन को फाइव से, तब हम सेवन को फाइव से multiply कर देंगे और जो भी ये वैल्यू आएगा, ये वैल्यू जितना भी आएगा उसमें हम वन ऐड कर देंगे। चलिए इसको लिख लेते हैं यहाँ पे, तो ये हो जाएगा मेरा seven times five, seven times five पहले ये करेंगे और जो भी ये वैल्यू आएगा उसमें हम लोग इसका ये वन को ऐड कर देंगे और डिवाइडेड बाई फाइव तो यहाँ पे रहेगा ही। इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, तो सेवन टाइम्स फाइव होता है thirty five, thirty five plus one हो जाता है थर्टी सिक्स डिवाइडेड बाई फाइव। यानी कि अगर हमको इन दोनों को multiply करना है तो उसका मतलब हुआ कि हमको इसको और इसको आपस में multiply करना है। तो चलिए करते हैं इसको, seven by four times thirty six by five. अब हम इनके न्यूमरेटर्स को आपस में multiply करेंगे और डिनोमिनेटर्स को आपस में multiply करेंगे, तो सेवन टाइम्स थर्टी सिक्स तो बहुत बड़ा वैल्यू हो जाएगा, जो कि मैं जनरली दिमाग में तो कर नहीं सकता, मतलब मेरे लिए डिफिकल्ट होगा ये करना। तो मैं इसको पहले ही सिंप्लीफाई करने की कोशिश करता हूँ। तो यहाँ मैं इसको देख के बोल सकता हूँ कि न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों फोर से डिविजिबल हैं, दोनों फोर से डिविजिबल है, तो चलिए इस दोनों को फोर से डिवाइड कर देते हैं। तो फोर नाइन ज़ा थर्टी सिक्स होता है और फोर वन ज़ा फोर हो गया। हाँ, अब ये थोड़ा आसान हो गया करना।
सेवन नाइन ज़ा होता है sixty three divided by one five ज़ा होता है फाइव, यानी कि इन दोनों को multiply करके मेरे पास आ जाएगा सिक्सटी थ्री बाई फाइव। लेकिन हमें कहा गया है कि आंसर हमें mixed फ्रैक्शन में देना है, तो चलिए इसको mixed फ्रैक्शन में कन्वर्ट करते हैं। तो उसके लिए मैं सिक्सटी थ्री को फाइव से डिवाइड करता हूँ, तो फाइव वन ज़ा फाइव, सब्ट्रैक्ट वन, यहाँ आ जाएगा थ्री नीचे कैरी, और फाइव टू ज़ा टेन, और यहाँ पे हमारे पास फिर सब्ट्रैक्ट करने पे थ्री रिमाइंडर आ जाएगा। यानी कि जब मैंने सिक्सटी थ्री को फाइव से डिवाइड किया तो मेरे पास बारह टाइम्स पूरे पाँच आ जाएंगे, बारह टाइम्स होल फाइव आ जाएंगे, और जो रिमाइंडर यहाँ पे बच जाएगा हमारा, ये जो रिमाइंडर हमारा बच जाएगा वो हम यहाँ लिख देंगे। और इन सबको हमने किस चीज़ से डिवाइड किया था, तो फाइव से ही डिवाइड किया था। यहाँ जो हमारा डिनोमिनेटर है तो ये फाइव यहाँ पे आ जाएगा, यानी कि ट्वेल्व टाइम्स फाइव हुआ सिक्सटी, सिक्सटी प्लस थ्री हुआ सिक्सटी थ्री, यानी कि ये सिक्सटी थ्री बाई फाइव के ही बराबर है। अगर इसको थोड़ा सा हम डिटेल में लिखें तो ये एक्चुअली में क्या लिखा हुआ है, सिक्सटी बाई फाइव, जो कि ट्वेल्व की वैल्यू है एक्चुअली, क्योंकि ऊपर नीचे आप फाइव से डिवाइड कर दीजिए तो आपको ट्वेल्व मिल जाएगा, प्लस थ्री बाई फाइव, जो कि हमें सिक्सटी थ्री बाई फाइव दे देगा।